आप सभी के फेवरेट सीरियल udaariyaan का aaj ka episode रहा बेहद ही ज़्यादा धमाकेदार। नमस्कार, मैं सृष्टि आप सबका स्वागत करती हूँ Bollywood Spy में। वेल, जैसा कि आज के एपिसोड में हमने देखा कि nehmat ekam की माँ से ये वादा करती हैं कि जल्द ही ekam अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे और nehmat हमेशा हमेशा के लिए ekam की ज़िंदगी से दूर चली जाएंगी। लेकिन यहाँ पर nehmat को ekam की माँ इतना कुछ बोल देती हैं कि nehmat बहुत ही ज़्यादा हर्ट फील करती हैं। जी हाँ, ekam की माँ ने nehmat को ये तक कह दिया कि मैं तुम्हें दुआएं नहीं दे सकती हूँ क्योंकि तुम्हारे कारण ही आज मैं विधवा हूँ। और इसी के साथ साथ उन्होंने ये तक कह दिया कि tejo और fateh के नाम पर तुम तो कलंकित हो, जिसके बाद कि nehmat काफ़ी टूट सी गई और nehmat road पे ही बैठकर रोने लगी। और इसी दौरान आ जाते हैं Advait, और Advait के आने के बाद जब वो nehmat को इस हालत में देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कहीं ना कहीं ये जताने लगते हैं कि उन्होंने जो भी चीज़ें nehmat के साथ की हैं वो बहुत ही ज़्यादा सही की है। साथ ही साथ ये भी कहते हैं Advait कि अब जब मैं इलेक्शन जीत जाऊंगा तो तुम्हें कहीं ना कहीं सीता के जैसा कपूर हाउस में हमेशा हमेशा के लिए कैद रखूंगा। जिसके बाद हम ये देखते हैं कि nehmat छुपके से रिकॉर्डिंग ऑन कर लेती हैं और Advait ने जितनी भी गलत चीज़ें nehmat के साथ की है वो सभी कुछ बोलते हैं और nehmat इन सभी का रिकॉर्डिंग कर लेती हैं। लेकिन जब nehmat जाने लगती हैं तो nehmat का फ़ोन आता है नानू का और Advait कहीं ना कहीं यह एहसास कर लेते हैं कि nehmat ने अपने फ़ोन में मेरी सारी बातों को रिकॉर्ड किया है और अब वो जाकर सबको सच्चाई बताएंगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि Advait और nehmat के बीच में काफ़ी लड़ाई होती है और Advait ज़बरदस्ती nehmat को, अ, मारने की कोशिश करते हैं ताकि वो उस फ़ोन को लें और फ़ोन को कहीं ना कहीं अपने रिकॉर्डिंग को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर पाएँ। ऐसे में हम देखते हैं कि Advait nehmat का गला तक दबाने लगते हैं और लास्टली उस फ़ोन को लेकर ईंटे से उसके चूर चूर कर देते हैं ताकि वो रिकॉर्डिंग हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए और Advait की सच्चाई सबके सामने ना आ पाए। अब इसी के साथ साथ देखना बेहद ही ज़्यादा दिलचस्प होगा कि nehmat के इस प्रूफ को भी Advait के थ्रू मिटा देने के बाद अब nehmat अपना अगला कदम क्या लेती है। वेल, आखिरकार अपकमिंग ट्रैक के लिए आप हैं कितने ज़्यादा एक्साइटेड, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।